वेल्कम टू माई चैनल गाईज आप देख रहे हैं ग्राफिक्स टैट कुल्दी प्यादों के साथ आज की इस टूटोरियों में मैं बताऊंगा कि पिक टूल और प्रेहंड टूल कैसे योच करते हैं ठीक है तो चलते हैं पिक टूल के बारे में बताता हूं ठीक है तो आप यहाँ को देखेंगे वह साथे सेप दिख रहे हैं ठीक है तो मैं पिक टूल से इसी एक अबचेक्ट पे माउस सेलेक्ट क्लिक करके सेलेक्ट करता और shift के साथ माल लिजी हमें ये select करना हो और जितने भी ये आपको दिख रहा है purple color इसमें मैंने सारे पे click कर लिया ठेक अब इसमें मैं दूसरा color दे सकता हूँ ठेक अब मुझे इसी में से जितने ये चान color है इसे में से मुझे किसी एक object को deselect करना है ताकि मुझे दुबारा select ना करना पड़े ठेक है तो मैं से जात किसी एक object को select कर देता हूँ देखे मैंने ये वाल object deselect कर दिया बाकी object लिए अभी select ही है ठेक है तो मैं यहाँ से color change कर सकता हूँ ठेक है आप बाहर से भी select कर सकते है जितनी भी object को select करके आप color change कर सकते हैं या फिर कोई भी creativity दे सकते हैं ठीक है आप बीच से select नहीं कर सकते हैं object को बीच से select नहीं कर सकते हैं या नहीं कर पाएंगे ठीक है आप जब तक उपर से select नहीं करेंगे इसके चारों तरफ तब तक आप 20 से सिलेक्ट में सकते हैं आप सिर्फ उपर से सिलेक्ट करेंगे इसके चारों तरफ तब ही सिलेक्ट होगा ठीक मैं चाहूं तो इसको पूरा सिलेक्ट करके पिक टॉल से इसको सिलेक्ट कर सकता हूं यह आप भी कर सकते हैं ठीक है दूसरा option यह कि आप प्रिक टूल से इसको छोटा या बड़ा कर सकते हैं या फिर यहां से हटा सकते हैं माउस लेट क्लिक किया और यहां से हटा सकते हैं ठीक है तिसरा option कि आप mouse left क्लिक करके इसको एक बार और इसी पी क्लिक करेंगे mouse left तो यह आपके angle rotation में convert हो जाएगा और यहां से आप angle change कर सकते हैं जैसे मान लेजिए मैं control जिट मारता हूँ तो अभी देखें आप ऐसे आपको horizontal में दिख रहा है लेकिन मुझे चाहिए यह vertical भी तो मैं इसको select करूँगा एक बार और एक बार और select करके मुझे control के साथ इसको सिर्फ mouse left क्लिक करके इसको drag करने है नीचे के तरफ या फिर ऊपर के तरफ तो यह अपने angle पर यह बदल जाएगा ठीक है अभी आप देखें zero once भी है मुझे 90 डिगरी पर करने है तो select करके control दबा करके आप mouse left क्लिक करके आप इसको track करेंगे तो यहां पर देखेंगे 270 डिगरी यानि angle पर यह change हो चुका है ठीक है वैसे same आप इसमे prehand tool से भी आप कर सकते हैं ठीक है तो prehand tool का मतलब यह हुआ कि आप मालीजी बहुत सारे object हैं मुझे इसमें से कुछ गिने चुने हुए object को select करना है तो जिसे मालीजी हमें यह object select करना है फिर यह वाला करना है ठीक है तो यह देखें दो select हो गया ठीक है आप इसमें select करके यहां से prehand tool जो दिख रहा है आप इसको select करके भी अलग से यह color दे सकते हैं ठीक है हाँ लेकिन आप अगर select करेंगे तो आपको ऐसे select करना पड़ेगा ठीक है आप इसको 20 से भी select नहीं कर पाएंगे बलकि जैसे आप pick tool करते थे यह से आप इसको भी ऐसे यूज कर सकते हैं ठीक है से आपका pick tool जो काम करता है आप इससे भी काम कर सकते हैं जैसे select करके one by one मैंने select कर लिया उसमें आप color भी कोई change कर सकते हैं या पर किसी एक object को deselect कर सकते हैं जश्ट इसे पर आप बिना किसी दोबारे select करते हुए हमें shift दबा देंगे किसी एक object को तो यह deselect हो जाएगा बाकी यह आपकी select हो जाएगा ठीक है आप इसको पूरा select कर सकते हैं ठीक है यहां से देखें आप इसवे पूरा select करके आप एक बार click करेंगे तो यह rotation में आपको दिखेगा आप यहां से रांडिंग कर सकते हैं घुमा सकते हैं object को ठीक है select भी कर सकते हैं इधर से उधर ले जा भी सकते हैं यह देखें ठीक है जैसे मालेजी यह इस सारे object मैंने select किया और मैं select करके मालेजी मैं इधर से उधर भी ले जा सकता हूं मैं सोच रहा हूं कि और भी object इसमें सामिल करनों तो मैं shift के साथ और भी select कर सकता हूं ठीक है यह देखें ठीक है तो I think आप प्रेहं टूल और पिक टूल के बारे में समझ गया हूंगे ठीक है तो वीडियो कैसे लगे लाइक करें और सब्सक्राइब भी करें ठीक है तो next वीडियो में मिलते हैं आपसे तब तक के लिए नमस्कार थैंक्यूंग